तो रेलवे रिक्रूटमेंट सेल आरआरसी जो ईस्टर्न रेलवे है उसमें अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आई हुई है, उसका नोटिफिकेशन जो आपके लिए वो जारी कर दिया गया है। तो अगर आप भी ITI पास आउट हैं और आप अप्रेंटिसशिप के लिए अभी तक आपका कहीं अप्रेंटिसशिप में नहीं हुआ तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ईस्टर्न रेलवे की ये वैकेंसी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुका है। नोटिफिकेशन फॉर एक्ट अप्रेंटिस 2020-21, यहाँ पे इसका हम क्या करेंगे, नोटिफिकेशन हम लोग डाउनलोड करेंगे और उसको देखेंगे कि उसके क्या-क्या, किस किस ट्रेड में कितनी वैकेंसीज हैं और कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए डिवीज़न से लेके सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहले जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ अगर यहाँ पे हम लोग देख लें तो क्या है, ये 1 अक्टूबर को नोटिस पब्लिश हुआ है और आपका अप्लाई होना कब से शुरू हो जाएगा, 4 अक्टूबर से आप अप्लाई करना शुरू कर सकते हैं। लास्ट डेट आपकी 3 नवंबर होगी और जो डिस्प्ले होगी आपकी मेरिट लिस्ट या सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट वो प्रोबेबली क्या होगी, 18 नवंबर तक, ठीक, आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात कर लें कि अप्रेंटिसशिप के लिए वैकेंसी है, बहुत ज़्यादा पोस्ट है इसमें। आप देखिए ईस्टर्न रेलवे की ये वैकेंसी है। यहाँ पे ईस्टर्न रेलवे जो आपका जोन होगा आपका, वो कहाँ कहाँ आप उसमें ज्वाइनिंग आप कर सकते हैं वो आप देख लीजिए। तो वो हावड़ा सेल, जैसे हावड़ा डिवीज़न हो गया आपका, आसनसोल हो गया, इन सब जगहों पे आपको ज्वाइनिंग मिलेगी। तो सेक्टर जो जोन वाइज है या यूनिट वाइज हम लोग वैकेंसी देख लें अगर, तो आप देखेंगे पहला जो हावड़ा यूनिट है, हावड़ा डिवीज़न है, उसमें आपका fitter, welder, mechanic motor vehicle, mechanic diesel, ठीक, इसी तरह से कारपेंटर, पेंटर, लाइनमैन है, वायरमैन, आरएसी है, इलेक्ट्रीशियन है, मैकेनिक मशीन टूल मेंटेनेंस है। टोटल आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे टोटल कितनी पोस्ट है, छः सौ उनसठ पोस्ट आपके हावड़ा डिवीज़न में। अकॉर्डिंग टू कम्युनिटी ब्रेकअप आप ये भी देख सकते हैं और टोटल सीट भी आप देख सकते हैं। इसी तरह से अगला डिवीज़न अगर हम देखें, सियालदा डिवीज़न जो है, सियालदा डिवीज़न में भी आप देखेंगे टोटल कितनी पोस्ट है, 1123 पोस्ट है। इसमें आप देख पा रहे होंगे आरएसी का और इलेक्ट्रीशियन एंड फिटर का बहुत ज़्यादा पोस्ट है। इसी तरह से आ, बाकी जो फिटर आ, ये आपका मैकेनिक है, ठीक, इसमें भी वेल्डर आप देखेंगे, वेल्डर में भी अच्छी खासी पोस्ट है। आसनसोल डिवीज़न अगर आप देखेंगे, आसनसोल डिवीज़न में भी आप देख पा रहे होंगे फिटर, टर्नर, वेल्डर टोटल मिला के कितनी पोस्ट है, एक सौ सड़सठ पोस्ट की वैकेंसी है। इसी तरह से जो मालदा डिवीज़न है, मालदा में भी आप देखें टोटल फोर्टी थ्री, ठीक, टोटल नहीं, ये जनरल कैटेगरी की टोटल आप देखेंगे हंड्रेड है, ठीक। इसी तरह यहाँ पे आप टोटल देखेंगे तो वन सिक्सटी सेवन है। इसके बाद आपका है कांचरापारा वर्कशॉप जो है या लिलुआ वर्कशॉप जो है, उसमें भी आप देख पा रहे होंगे एक सौ नब्बे, इधर आपका दो सौ चार टोटल पोस्ट है। तो वैकेंसी बहुत ज़्यादा है। साथ ही आप जमालपुर में देखेंगे छः सौ अठहत्तर पोस्ट है। अगर आप अभी टोटल जोड़ देंगे तो आपको ये वैकेंसी अप्रॉक्स तीन हज़ार के ऊपर, चार हज़ार के आसपास वैकेंसी आपको मिलने वाली है। इंपॉर्टेंट नोटिस की अगर इसमें हम बात करें तो ये एज, जो एज क्राइटेरिया वो कितना होना चाहिए, fifteen years to twenty four years होना चाहिए आपका। अकॉर्डिंग टू आपकी कम्युनिटी फाइव ईयर्स, थ्री ईयर्स या टेन ईयर्स आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा।
Educational qualification class tenth with ITI, या अगर आप इन ट्रेड से हैं, welder, sheet metal worker, lineman, wireman, carpenter या पेंटर जनरल, तो आप एट्थ पास प्लस ITI भी अप्लाई करेंगे, आपका एट्थ के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा मेरिट बना के। मेडिकल फिटनेस होनी चाहिए आपकी अकॉर्डिंग टू इसमें जो भी आपका क्राइटेरिया दिया गया है। इसके बाद जो एक और मेन इंपॉर्टेंट नोटिस है उसमें हम लोग देख लें मोड ऑफ सिलेक्शन। तो मोड ऑफ सिलेक्शन आपका क्या होने वाला है, मोड ऑफ सिलेक्शन आपका होगा मेरिट बेसिस पे। टोटली क्या होगा, मेरिट बेस पे होगा। मेरिट आपकी टेंथ और ITI की या एट्थ और ITI की मेरिट के बेस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा। दोनों के आपके क्या करेंगे, फिफ्टी परसेंट जो मार्क्स होंगे वो जोड़े जाएंगे। ठीक, यहाँ पे देखिए क्लियरली लिखा ना, जो एट्थ पास कैंडिडेट है उनका क्या करेंगे, जो एट्थ का मार्कशीट है उसकी मेरिट प्रिपेयर करेंगे उससे प्लस ITI से। यहाँ आप क्लियरली देख सकते हैं कैसे निकाला जाएगा आपका। सपोज करिए आपने टेंथ में या एट्थ में eighty point five eight percent है और ITI में आपका ninety one point six eight percent है, देन आपका मार्क्स क्या हो जाएगा, हाफ। इन दोनों को आपको जोड़ के क्या करना है, इसका हाफ कर देना, नहीं इनका एवरेज निकाल देना, वही आपका क्या होगा ओवरऑल माना जाएगा कैलकुलेशन परसेंटेज में मेरिट जब कैलकुलेट की जाएगी। तो जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे, जितनी वैकेंसी उसके 1.5 टाइम बुलाए जाएंगे। इसके बाद दूसरा एप्लीकेशन फ़ी, तो जो एप्लीकेशन फ़ी है वो हंड्रेड रुपीज़ है, जो कि नॉन रिफंडेबल है for general and OBC. SC S T P W B D and women candidates का क्या है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उनकी कोई भी पेमेंट नहीं लगेगी। कैसे अप्लाई करना है आपको, RRC ER जो वेबसाइट है इसी पे आपको जाके अप्लाई करना है। RRC ER Kolkata की जो वेबसाइट है उस पर आप जाएंगे, वहीं अप्लाई करना है। अप्लाई करते टाइम आप ध्यान दीजिए जो आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ या फादर्स नेम ये सब है आप सेम डालिए जैसा कि आपका मैट्रिकुलेशन या इक्विवेलेंट ITI certificate में है। कम्युनिटी का जो भी आपका होगा उसकी आपको सर्टिफिकेट्स वहाँ पे प्रोवाइड करनी पड़ेगी ऑनलाइन अप्लाई करते टाइम। जैसे चार अक्टूबर से ऑनलाइन अप्लाई होगा हम उस पर भी एक वीडियो डिटेल में बना देंगे कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या आपको रखना होगा अपलोड करने के लिए जब चार अक्टूबर से आप फॉर्म भरेंगे। स्कैंड फोटोग्राफ होनी चाहिए, किसकी किसकी आप, आपकी स्कैंड एक फोटोग्राफ होना चाहिए, scanned signature and left hand thumb impression LTI भी आपका होना चाहिए। साथ ही आपके पास क्या होना चाहिए, स्कैंड एट्थ एंड टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए, या अगर आप एट्थ पास हैं तो एट्थ की या टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए। सर्टिफिकेट में ITI का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए पीडीएफ फॉर्मेट में, मीन्स जो पास आउट हैं वही अप्लाई कर सकते हैं, जो अपीयरिंग में है वो अप्लाई नहीं कर सकते यहाँ पे। अगर आप एस सी, एस टी या ओ बी सी या ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो उसका भी आपके पास एक सर्टिफिकेट होना चाहिए उस फॉर्म में अपलोड करने के लिए। साथ ही यहाँ पे अगर बात करें हम लोग आपका apprenticeship India dot O R G पर रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए, क्योंकि वो भी आपको वहाँ पे डिटेल इंटर करनी पड़ेगी। कोई भी आप अप्रेंटिसशिप अप्लाई करते हैं तो कैसे करना है उसकी हमने लिंक यहाँ आई बटन पे साथ ही डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से आप जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये ये वेबसाइट है, यहीं से आप जाके डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं और बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी। अगर आप उस जोन से बिलोंग करते हैं तब भी आपके लिए अच्छा चांस है, अगर आप कहीं और से बिलोंग करते हैं, आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आप ज़रूर इसमें अप्लाई कीजिए। चार अक्टूबर से फॉर्म भरे जाएंगे, तो आप अप्लाई कर लीजिए, टाइम अच्छा खासा आपको मिल जाएगा वहाँ पे अप्लाई करने के लिए। तो ये थी एक वैकेंसी जिसके बारे में इसमें वीडियो में आपको जानकारी दी गई। I hope आपको जानकारी पसंद आई होगी और आप ज़रूर इसमें अप्लाई करेंगे। अगर अभी तक आपने कहीं अप्लाई नहीं किया है तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस पर आपको ऐसी स्टडी की वीडियोज़, साथ ही साथ जॉब की अपडेट्स, ITI की अपडेट्स सब कुछ मिलती रहेगी। आप हमें टेलीग्राम पे, ट्विटर पे और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। Thank you.